नमस्कार, One India Hindi YouTube चानल पर श्वेता है आपके साथ भारत की पैरा अथलीट कंचन माला पांडे जो की बीते दिनों बर्लिन गई हुई थी पैरा स्विमिंग चांपेंशप में हिस्सा लेने के लिए वो भारत लोट चुकी है लेकिन भारत लोटने के बाद जो कुछ भी बाते उन्होंने मीजिया से साजा की वो यकीनन शर्म नाग है कंचन माला को अपने इस दोरे के दोरान जिस तरह की परिशानियों का सामदा करना पड़ा उसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे दृष्टी बादित कंचन माला पांडे ने बताया कि वो बर्लिन में ट्राम में यात्रा कर रही थी उस दोरान उनके पास टिकेट नहीं होने के कारण उनसे 120 यूरो बतोर फाइन मांगा गया उनके पास उस वक्त उतने पैसे नहीं थे जिसके कारण उन्होंने अपने साथ सफर कर रहे स्विमर साथी से पैसे लेकर वो फाइन भरा अपनी इस यात्रा को लेकर कंचन माला का क्या कहना है आईए सुनते हैं उनसे बरलीन का जो हमारा ट्रिप था ये गवर्मेंट सैंक्शन टूर था फाइन ने इसके लिए पैसा दिया था पैसा दिया था पैसा तो हमें आ गया है बट हम आपको पैसा ट्रांसफर नहीं कर पा रहे है क्योंकि हमारा अकाउंट ब्लॉक है और अकाउंट ब्लॉक होने के वज़े से आपको अपना पैसा खुद खर्चा करना पड़ेगा लॉजिंग बॉर्डिंग का और हम आपको वापस आके रिमबस करेंगे फिर मैंने उनको पूछा कि आप अच्छा एक काम कीजिए हम कैसे फट खर्चा करें हमारे पास पैसा नहीं तो मुझे लोन लेना पड़ेगा तो आप एक काम कीजिए मुझे एक लेटर दीजिए इस में लिखके देजिए कि भाई हम आपको रिमबस करेंगे अभी तो आप अपना कर्चा कर लिजिए उन्होंने कहा कि नहीं गलत हो जाएगा हम आपको नहीं दे सकते लिखके अब मुझे यह नहीं पता है कि अगर ब्लॉक है तो अकाउंट नोबर PCI ने क्यों दिया साई को स साई ने तो अपना काम कर दिया साई ने तो पैसा दे दिया ठीक है यहां तक भी ठीक है मैंने लोन लिया लोन लेके चली गई अगर मेरे पास पैसा लोन मुझे नहीं मिलता तो मैं नहीं जा पाती और World Championship के लिए Qualify नहीं कर पाती आज और फिर Berlin में जाके यह हुआ कि हमारा responsibility हमको खुद को निभाना पड़ा, मतलब हमारा जो official work था, जो कि coach का काम था, जो official भेजा गया था हमारे साथ, Mr. कवल जीत संदू, उनका काम था, उनकी responsibility थी, उनकी responsibility तो उन्होंने ढंक से, नहीं निभाई, सारा काम हमी को करना पड़ा हमारा, मेरी गलत event में entry गई हां से, यह मुझे एक दिन पहले मेरे खुद event देखने के बाद पता चला, coach के पास event list आई, coach का यह काम था, कि let's check करना, बट coach ने नहीं check किया, मैंने खुद चेक किया, बाद में मुझे पता चला कि मेरी 100-meter free breaststroke की entry 50-meter breaststroke में कर दी गई है, और फिर मैंने IPC के पास जाके complaint की कि मेर जो है, event गलत डाला गया है, आप प्लीज इसको correct कर दीजे, एक incident हुआ मेरे साथ कि मैं ट्राम में ट्रावल कर रही थी, मैं, मेरी sister और एक swimmer था हमारे साथ, अब वहाँ ट्राम में ट्रावल करने के लिए पास बनाना पड़ता है, वो पास बनाना यह हमारे coach का काम था, हमको fine मांगा, 120 euro, 120 euro मेरे पास तब नहीं थे, मैं swimming pool से room पे जा रही थी, hotel पे, तो फिर मैंने जो साथ था, मेरा swimmer, एक मेरे जो साथ ही था, उससे मैंने पैसा बोरो किया, मैंने वोला, भाई, तु मुझे दे दे, अभी, बाद में मैं तुझे दे दूँगे, अगर वो swimmer कि वहाँ जाके हमको entry fees दो, बोले, entry fees भेजी नहीं PCI ने, entry fees भेजना आई है, PCI का काम था, हमारा नहीं था, अब entry fees के लिए भी, फिर, finally उन्होंने दी दी, मेरी दे दी, लेकिन मेरे escort की फिर मुझे भरने पड़ी, मैंने बोला, sir, मेरे पास खाने के लिए भी, पैसे कम प एंबियंस मेरा बिगडा, उसका असर तो performance पे हो सकता है, लेकिन फिर भी मैंने अपना performance सही रखा और qualify कर ली, world championship के लिए, जाच होगी तो बहुत अच्छी बात है, जाच होनी चाहिए इन सब चीजों की, और उससे जो भी सामने निकल के आएगा, वो अच्छा हैगा, अग इसका स्टार्टिंग ही 2030 था ओवजन से होता है, तो वो कॉस्ट्यूम हम लोग एक competition के लिए यूज़ कर सकते, तो ऐसे कॉस्ट्यूम, ऐसा kit हमें government ने provide करना है जाए, क्योंकि ये kit हर sports person की इतनी financially, वो नहीं होती है condition की, वो खरीद पाए, तो ये सारी चीज़े अगर यहा इस वीडियो में आपने देखा कंचिन माला पांडे को, जो बर्लिन गई थी, पैरा स्विविंग चैंपिन्शिप में, हिस्सा लेने के लिए उनके साथ किस तरह का विवहार हुआ, ये उन्होंने खुद अपने मूँ से साजा किया, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, दे झार हुआ देखा का विवहार है।